योर्क वीएजडी चिलर में एडेक्टर क्या होता है और एडेक्टर क्यों लगायाता है एडेक्टर का क्या काम है एडेक्टर क्लॉग फाल्ट आता है तो उसको हम कैसे ठीक करेंगे बहुत सारे भाईयों ने हमें कमेंट में पूछा था कि एडेक्टर के बारे में इंफॉर कर रहा है में इंटरेंस का या कुछ भी या जो भाई हमारे इंटर्विव के लिए जा रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही काम के आने वाली है इसलिए वीडियो को बिल्कुल लाश तक देखें इसकी पना करें वीडियो अगर अच्छी लगे तो जरूर लाइक करने चैन लगा हुआ जो सिस्टम होता है इडेक्टर उसको एक लाइन होता है जो के इवापरेटर के नीचे से आता है उसके बाद फिल्टर में जाता है इडेक्टर में जाता है तो इडेक्टर का में परपस क्या है इडेक्टर का जो में परपस है वो यह है कि जो इवापरेटर में जो हमारे system में जो oil चला जाता है आप जानते हैं इसमें oil separator भी लगा हुआ है लेकिन oil separator में gas जाता है discharge के तुरू और वापस वो compressor में return आ जाता है लेकिन कई बार होता है फिर भी system में थोड़े बहुत oil चले जाता है तो oil और refrigerant को mix करके जो वापस लेता है यह एड़ेक्टर लाइन में आता है और वहां से क्या जाता है यह उसके बार यह आता है इड़ेक्टर filter में जाने के बाद इसको क्या होता है कि वहां से यह दुबारा compressor में वापस भेज देता है तो इड़ेक्टर का जो में कारण है कि oil को refrigerant system or refrigerant cycle से निकाल के और उसके बाद compressor में दुबारा भेज देना अगर oil cycling में चला जाएगा सिस्टम में चला जाएगा और वापस नहीं आएगा तो उससे क्या होगा compressor का जो mechanical parts है उस पे effect पढ़ेगा और friction पैदा होगी और आपका compressor खराब हो सकता है इसलिए इड़ेक्टर बहुत ज़्यादा जरूरी है विएजडी यूर के विएजडी मोडल में तो अभी आप लोग को समझ में आगया होगा कि इड़ेक्टर क्या होता है और क्यों लगा जाता है अभी filter में आपको बता देता हूँ कि filter इसमें इसलिए है जो line में जब gas और oil mix होके आता है तो कुछ भी अगर moisture है या कुछ dirt वगरा है तो या carbon है तो वहाँ पर उसको filter कर देगा ताकि compressor में यह दुबारा नहीं जा सकता है तो अभी आपको filter का भी समझ में आ गया अभी इड़ेक्टर उसके बाद क्या होता है कि इड़ेक्टर क् fault हमेशा हमारे चिल्डों में अक्सर यह देखा जाता है कि इड़ेक्टर क्लॉग फाल्ट आ गया तो उसमें जरूर नहीं कि एक चीज़ है उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखनी होती है जब हमारे एवापरेटर से रेफिजरेंट के साथ oil वापस आता है इ इड़ेक्टर क्लॉग फाल्ट आएगा और दूसरा यह है कि अगर सेंसर खराब होगा तो भी इड़ेक्टर क्लॉग फाल्ट आएगा तो आप लोगों को यह दोनों प्रापरली चेक करना है कि हमारा जो oil line है जो हमारे डेक्टर है वो केलियर है या नहीं है इसमें कैसे पत तो आप लोगों को सबसे पहले सेंसर वेरिफाई करना है अगर सेंसर सही है तब आप लोगों को फिल्टर पर जाना है कि एडेक्टर फिल्टर ब्लॉक तो नहीं है उसकी वज़ा से भी यह प्रावलम आती है और कई बार अगर इसमें कंट्रोल का कोई इशू होगा तो भी एडेक्टर कलॉक फाल्ट आ सकता है तो यह ज़रूर नहीं है कि सिर्फ सेंसर या फिल्टर यह खराब होने से एडेक्टर कलॉक फाल्ट आएगा अगर कोई कंट्रोल का इशू होगा तो भी इसमें एडेक्टर क्लॉब फाल्ट आ सकता है तो उसको आप लोगों ने प्रापरली वेरिफाई करना है उसके बाद इसको सही करना है अभी आपको ये समझ में आया होगा कि इडेक्टर क्या होता है और इडेक्टर क्यों लगाया आता है तो आप लोग ये समझ में आ गया कि इडेक्टर क्यों का लेवल यसकी वज़ा से फ्रेक्शन पैयदा ना ओ के याटर लगा जाता है और जो कैटेम और ये नित तक नहीं नितन और लेकिन सuestas के तो वह चला जाता है ओपरेटर में था आ lethal ऐपरेटर में तो इसकी वज़ासे एव grasses से विल को यह वापस लेता है इसका जो लाइन का कनेक्शन होगा आप देख सकते हैं तो आप लोग को मालम चलेगा कि इवापरेटर के नीचे साइड में इसका एक लाइन का connection होता है और वहाँ से आने के बाद ये लगा होता है filter में filter के बाद ये लगा होता है और वहाँ से झाता है कहां compressor के section line में तो compressor के section line में ये लगा Hund Ought By अब लोग को वेरिफाइ और सकते एक बात और आप लोग को बताथा चलता हूँ कि अलग अलग चिलर सिस्टम में अलग अलग चिलर प्लांट में सिस्टम में अलग अलग डिफरेंट तरीके यूज किया आते हैं तो जरूरी नहीं है कि हर चिलर में आपको एड़क्टर मिलेगा किसी और में कोई और सिश्टम भी होता है डूसरों में होता है किसी में कुछ होता है किसी कुछ होता है तो जरूर नहीं कि हर चिलर में आपको यहीं सिस्टम देखना को मिले तो उम्मित करता हूँ आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो कैसी लगी कमेंट करें जरूर बता हैं वीडियो अच्छी लगए तो ज़रू लाइक करने चैनल को सबस्क्राइब करने और बैल अपने दोस्तों साथ भी शेयर करें किया पता उन्हें भी इसकी जरुवत हो और ज़ाज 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 लोगों तक इस वीडियो को पहुचा है आप लोग चाहे तो अपने फैस्बूक पे ट्विटर पे इस्टाग्राम पे यूटूब पे जहां भी वटसप बगरा पे जिस चीज़ पे भी आप लोग चाहे तो पर वीडियो के लि बाई बाई